अम्मी आपके जमाने में आप क्या बुले थे पैसों का क्या वैल्यू थी चार आने में नए रहा हमारे जमाने में बाहर आने में मुर्गी मिलती थे। और जो अंडे देने वाले मुर्गी एक रुपाए में मिलती थी और अंडे जो मिलते थे एक आने में, दो आने में, चार आने में अंडा पांच उरपय में बकरा मिलता था और जमीन जाइदा गरां तो इहां जारा है के बकरा लेकर आता था और जमीन जाइदाद घरां तो बहुत सस्ते होंगे हैदरबाद में वह याद नहीं है घरों का अपन जब आप पोलिस अक्षिन के वरकित कुन से चचा गए थे बाजू मुल्चन चचा को घर वेच के वह तो वकील साथ पच्चीस पच्चीस हजार में घर में खरीदी थी में मलगियों के साथ एक मलग घर में घर ली पूरा में खरीद ले सकतेते हैं अपटे तो नहीं थे बस उता है जो डबली स्टोरी में डेवला स्टोरी घर बनाई मेरे तीन मल्लिया थे उपर घर था नीचे मेरा घर था बस वालिद का इसमें कोई हे वालिद का ही पैसा था मेरे पाँ सकत्सिक्छिट मैं कामाती थी मैं कुछ मैं तो मुक्न किला थि आपने गमाती थी मैं आप सलीखे से रहते हैं ने वही बोल रहे हूं मैं खरच करती थी हम सुने आप अपने जमाने के मशूर मारूफ और हसीन हसीना थे तो बास तख़वार लोगों बुलते हों लोगों को मैं अच्छी लगते होंगे मगर असल रभ लिजद को पसंद आना ह वाजीवा इर्शाद ने हमेशा मैं अशालोडी भी रहती थी हमेशा जिंदगी बाद अन्या जब कम उमर थी 15-16 साल में तो शादी हुई थी साड़ी भी पहन भी रही तो मैं अपना जूड़ा इतना बड़ा होता था मेरा जूड़े के उपन पंदरा साल में शादी होई हो जमाने में ऐसी कर दे थे शादिया मैं बच्छों की ज्यादा ग्राइजवेट होने के बाद करी वह नेश नेश में करी ने मेरी तो आप सोलना में करें हाँ वो बाद बाद इत्तिपाक है बाद बच्छों की अच्छी आगई जबरदस्ति करने लेगे बाद में हम का लेते हैं अपने हमारी बहु को आप दे दीजे दे दीजे बोले तो तुमारी शादी जल्दी कर दिया अच्छा में शुक्रिया फदा आपिस फदा आपिस